कॉंग्रेस ने मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद बोधी ने वैक्सिनेशन की पोल खोल दी है इसलिए मुख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहान सिर्फ एक गाओं को लेकर राहुल गांधी पर अपनी साख बचाने के लिए आरोप लगा रहे हैं कॉंग्रेस प्रवक्तास नरेंदर सलूचा ने शिवरा सिंग चोहान पर निशाना साथते हुए कहा कि प्रधान मंत्री ने बता दिया कि मध्यप्रदेश में कैसा वैक्सिनेशन रहा वेक्सिनेशन के मामने में शिवराज सरकार की विफलता को प्रधान मंतरी ने बैतूल में बता दिया वहीं कॉंग्रेस विधाय कुनाल चौधरी शिवराज के बयान पर आपत्ती जाहिर करते हुए बोले कि राहुल गांधी के कारण ही देश में फ्री वेक्सिनेशन हो रहा ह शिवराज सरकार सिर्फ मुझ चलाना जानती है सरकार चलाना नहीं शिवराज अपनी अकरमन्यता को छुपाने के लिए दूसरों पर आरूप लगा रहे हैं देश के प्रधान मंत्री जब बात करते हैं बेतूल जिले के डोलरिया गाओ के अंदर तो लोग भरम की बात करते हैं लाखो करोडों रूपे के विज्ञापनों के नाम पे बड़ी बाते करने के नाम पे सिर्फ और उसके बाद भी भरम की इस्तिती और वो भी भाद्यपदेश के अंदर उस पर राहुल गांदी जी पर आरूफ लगाते हैं राहुल जी वो नेता है जिन्नों ने इस देश के नागरी को सचेट करने से लेके सरकार को चेताया कोरोणा के अंदर जो सबसे बहतर तरीके से क्या इलाज हो सकता उसको बताने का काम किया पर सरकार ना तो उनकी बात नहीं ना उसके खिलाफ गई और इसी के कारण इतनी लगों की मौते हुई लाखों लोगों के मरने के बाद भी सब्वो लेने के खिलाफ मध्यपदेश के मुख्यमंतरी इधर-दर का काम कर रहा है मुझे लगता है कि मुख्यमंतर जी अपनी कर्मन अकता को चुपाने की ज देश के हर नागरी को वेक्सिनेशन उपलब दो रहा है आप देख रहे हैं दखल न्यूर